हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे Delicious Maggi Pasta. ये कॉम्बिनेशन बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। और हमेशा की तरह रेसिपी अच्छी लगे ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए जल्दी से बनाते हैं maggi pasta recipe. तो सबसे पहले पास्ता और maggi को उबालने के लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ गिलास पानी ऐड कर दिया है पैन में। इसमें एक पैकेट maggi और आधा कप मैंने मैक्रोनी ऐड किया है। आप इसके जगह पे पेन्ने या फीसुली दूसरा पास्ता भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक पैकेट जो maggi का टेस्ट मेकर उसके साथ आया था वो। अच्छे से उबाल आ जाए तो इसको थोड़ा सा हमने तोड़ लेना है इस तरह से और मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लें। अब हम इसको कवर कर लेंगे और लो मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए कुक कर लेते हैं। दो मिनट के बाद मैंने इसको फिर से चेक कर लिया है। तो बस अब ये थोड़ा सा कच्चा है। इस वक्त हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक चॉप किया हुआ ऑनियन, टमाटो और कैप्सिकम। साथ में मैंने बेल पेपर्स भी लिया था, आप इसके जगह पे कॉर्न भी ले सकते हैं। तो बस इसको थोड़ा सा हमने मिक्स कर लेना है। साथ में थोड़ा सा नमक ऐड कर लें, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग या फिर आप इटालियन सीजनिंग कोई भी ऐड कर सकते हैं, ऑरेगानो। साथ में अच्छे से मिक्स कर लें सब चीज़ों को। सब्जियां जो है हमने ओवर कुक नहीं करनी है, इसलिए मैंने थोड़ा सा maggi को कुक करने के बाद अभी यहाँ पे सब्जियां ऐड करी हैं। अच्छे से मिक्स हो जाए तो कवर करके सिर्फ दो मिनट के लिए कुक कर लें। मैक्रोनी मैंने यूज़ किया था तो ये बहुत जल्दी कुक हो जाता है। अगर आपने कोई दूसरा पास्ता यूज़ किया है तो उसको कुक होने के लिए टाइम ज़्यादा लगता है, तो उस केस में पहले आप पास्ता ऐड करके थोड़ा सा कुक कर लें, फिर आप maggi ऐड कर लें। अभी यहाँ पे मैंने मेयोनेज़ ऐड किया है, मैंने फ्लेवर्ड वाला लिया था, आप इसके जगह पे सिंपल वाला वाइट मेयोनेज़ ऐड कर सकते हैं। टमाटो केचप कम ज़्यादा आपकी मर्ज़ी है, क्योंकि इससे थोड़ा सा स्वीट टेस्ट आता है। थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ ऐड किया था मैंने और थोड़ा सा हॉट सॉस, चिली सॉस है ये, क्योंकि मुझे थोड़ा सा स्पाइसी पसंद है ये प्रिपरेशन। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। तो बस ये देखिए, ये थोड़ा क्रीमी सा हो गया है अभी। आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं या बटर, उससे एनहांस होके ही आएगा फ्लेवर। ऊपर से मैंने यहाँ पे चीज़ स्लाइस रख दी है इस तरह से और इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने स्पाइसेस ऐड कर लिया था ताकि थोड़ा सा फ्लेवर एनहांस ही हो जाए। आप चाहें तो इसको ऐसे ही डिश आउट कर सकते हैं या फिर इसको थोड़ा सा मिक्स कर लें। मैंने थोड़ा सा मिक्स कर लिया था इसको। तो बस तैयार है Delicious Maggi Pasta. ये कॉम्बो बहुत टेस्टी लगता है, ज़रूर ट्राई करिएगा। हमेशा की तरह रेसिपी अच्छी लगे ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो बस फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.